Friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर, बहुत इजी सा डिजाइन लेके आई हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आपने इस पे कुछ भी नहीं करना है, ना आपको फंदे घटाने हैं ना बढ़ाने हैं, कुछ भी नहीं करना है। इसमें जो आपने स्टिचेस लेने हैं वो फोर प्लस की उसमें अकॉर्डिंग स्टिचेस लेने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि four plus one, four plus one इस तरह करके आपने ये स्टिचेस इस पे कास्ट करने हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस डिजाइन को हमने कैसे बनाना है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी सिलाई में thirty two, thirty, sorry, thirty stitches cast किए हैं। ये मैं रॉन्ग साइड हूँ, रॉन्ग साइड हमने ये देखिए, ये राइट साइड है। देखिए स्टार्ट करते हैं, ये डिजाइन हमने कैसे कराना है। पहला फंदा हमने एज it is उठा लिया, फिर एक, दो, तीन और ये चार, यहाँ पे ये डिजाइन डल रहा है। इसको आपने कुछ नहीं करना है कि इसके साथ वाला जो फंदा है, जहां पे हमने ये पलटना है डिजाइन, उसके साथ वाला फंदा पहले बनाना है। जैसे ये पीछे वाला फंदा हमने पहले बना लिया, ये फंदा ऐसे छोड़ा और ऐसे लेके इसको भी ऐसे सीधा बुन लेना है, इस तरह बुन लिया। उसके बाद फिर से बीच में हमारे चार फंदे आने चाहिए बीच में। ये देखिए, ये हमने ऐसे बनाए, तीन फंदे आगे, चौथा फंदा चाहिए, तो that means ये वाला जो फंदा है इधर को जाएगा, ये वाला फंदा इधर को आएगा। फिर से वैसे ही ये पहले बुनना है और ये बाद में बुन लिया। इसी तरह से पूरी की पूरी सिलाई आपने बुन लेनी है। तीन के बाद ये डिजाइन आ जाता है। हमने बीच में लाने हैं चार, तो इस कर करें हमने ये इस तरह पलट दिया है। सिर्फ आपने इनको इस तरह ही पलटना है और कुछ भी नहीं करना है। और उल्टी सिलाई में जाके इसको हमने सिर्फ स्लिप करना है इस वाले फंदे को।
ये देखिए, ये हमने पूरी की पूरी सिलाई ले ली। अब उल्टी तरफ आपने क्या करना है, ये है हमारी रॉन्ग साइड, इसमें आपने क्या करना है, पहला फंदा एज इट इज उठा दिया। अब देखिए ये फंदा जो हमने पलटा था वो वाला फंदा हमने एज इट इज उठाना है, यानी कि स्लिप करना है। बाकी सारे फंदे हमने इस तरह बुन लेने हैं। ये वाला फंदा देखो इसमें पलटा है तो ये वाला फंदा हमने एज इट इज उठाना है, धागा ऐसे ही आगे की तरफ रखना है और फिर अगले फंदे बुनने हैं। चार फंदे आपने बुनने हैं, ये चार फंदे बुने, पांचों फंदा ये है, ये हमने एज इट इज उठा देने हैं। फिर से चार फंदे आपने बुनने हैं, पांचों फंदा ये है, ये आपने एज इट इज उठा देना है। इस तरह से पूरी की पूरी आपने सिलाई ले लेनी है। देखिए ये हमने पूरी सिलाई ले ली है। अब यहाँ पे हमारे पास आ गए हैं पांच फंदे, एक दो तीन चार पांच फंदे। तो यहाँ से ये वाला जो हमने बनाना शुरू किया था ये वाला यहाँ पे खत्म हो चुका है। अब यहाँ से हमने शुरू कर देना है। ये इस तरह ले लेना है। पहला फंदा एज इट इज उठाया हमने, ये अगला फंदा बुन लिया, ये फंदा इस तरह सिलाई से उतारा, फिर ये बुनना है। ये देखिए हमने फिर से डिजाइन स्टार्ट कर दिया है। देखिए हम सीधी तरफ आ गए हैं। अब हमने यहाँ से फिर से डिजाइन स्टार्ट करना है। तो क्या करना है, पहला फंदा नहीं बुन के उसे अगले वाला फंदा हमने बुन लेना है। ये देखिए इसे बुन लिया हमने, बुन लिया, ये वाला फंदा छोड़ा और इसे इस तरह पलट दिया। ये देखिए अब तीन फंदे और चौथा फंदा फिर से इसे आपने पलट देना है। नेक्स्ट वाला फंदा पहले बुन लेना है और ये वाला फंदा इस तरह बाद में।
बस इसी तरह आपने ये सारे के सारा फिर से डिजाइन डाल देना है। उल्टी तरफ को आपको पता है कि आपने ये स्लिप करना है, ये वाला फंदा जो आप पलट के आगे को बढ़ा रहे हो। ठीक है Friends, ये जो डिजाइन है ये आप किसी भी cap, muffler या फिर ग्लव्स इनमें भी डालेंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। sweater में भी ये डिजाइन बहुत सुंदर लगता है, बट आप cap, muffler और अपनी ग्लव्स में ये डिजाइन डालेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। हो सके तो इससे ज्यादा मोटी वाली ऊन जो होती है, ठीक है, उसे आप यूज कीजिएगा, उसमें ये बहुत सुंदर लगेगा। cap में इसे जरूर डालिएगा, फिर देखिएगा कितनी सुंदर लगती है वो cap. ओके Friends, इसी तरह ये तिरछी तिरछी सी लाइन आती रहेगी आपकी। और उल्टी तरफ जाके आपने ये जो फंदा यहाँ पे पलटा होता है वो उस साइड जाके स्लिप करना होता है आपने। ठीक है Friends, I hope कि आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो। अगर इस डिजाइन से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नई और अच्छी अच्छी videos के साथ। तब तक के लिए thank you.
आज की वीडियो अच्छी और यूज़फुल लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी नई वीडियो की अपडेट।